नमस्कार मैं सुनीता कथमन्थां में आप सब का स्वाकत करती हूँ कथमन्थां में आज सुनिए स्वण लटा का 28 अध्या स्वांड लटा के सारे parts आपको वन बाई वन हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे जो जो ब्लॉग में है उसका लिंक मैं आपको description box के अलावा आई बटन में अन्य लेखको की प्रिय कहानिया का प्लेलिस्ट बटन जो मैं आप को दे दिया है आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं स्वर्ण लता का 23 अध्य है कहा था स्वर्ण लता ने जानूगी कि अभागी स्वर्ण ने एक ही दिन में माबाप तौनों को खो दिया किन्तु माबाप खोने से क्या ही है खोने का प्रशन माबाप थे कब उनके रहने का प्रमान उसने कब पाया तो जो वस्तुती ही नहीं उसके खोने का सवाल ही कहां उठता है फिर भी अबोध स्वर्नलता ने असंखे नक्षत्रों से भरे आकाश की और स्तब्ध होकर ताखते वे एक नक्षत्र की खोच करते वे उसी कही हुई बात को मन ही मंदर आया मैंने एक ही दिन में माँ बाप दौनों को खोया कोई नया नक्षत्र क्या ही है सुन पाएगा सुन कर हस नहीं उठेगा कहेगा कि जो था ही नहीं उसी के खोने का दुख कर रही है तू छी कि तू सुन लता शायद हो कि वह बात वह सुन ही नहीं पाएगी इसलिए वह उस आसमान से आखों को हटा ही नहीं पा रही है इस पर इस घर में आकाश है सुन लता के गुलाबी रंगे इस मकान में क्योंकि इस घर में छट पर जाने की सीड़ी भी है और दक्षिन की और बरांदा है जिस बरांदे में हवा का अनंत दक्षिन्य है जिस छट पर अंतहीन अंधकार की निवण प्रगाड़ प्रशांती है छट पर ही तो मुक्ती है यहां उपर स्थिर पढ़ा असंख्य नक्षत्रों की माला पहने वियाकाश तो स्वर्ण लटा को अपने को धन्यवाद नहीं दिना चाहिए ना दे धन्यवाद तो स्वर्ण लटा अकृतग्य है परंतु स्वर्ण अकृतग्य नहीं है वह जब इस अंतिहीन अंदकार में आकर खड़ी हो जाती है तो एक गहरे निश्यवास की ओट से उसके हिर्दय का शांत धन्यवाद उमड़ाता है यहां स्वर्ण लटा च्छत पर आ सकती है और चुकि आ सकती है इसलिए दो शण के लिए भी कम से कम यह भूल सकती है कि स्वर्ण लटा नाम की नारी करम चंचल और शब्द मुखर एक स्थूल और छोटे से संसार की ग्रहनी है भूले रह सकती है वह संसार अपनी स्थूलता और शुद्रता के लिए हर घड़ी स्वर्ण लटा को पुकारता है उससे बचने का उसे उपाई नहीं फिर भी शायद आज अब कोई नहीं पुकारेगा आज शायद स्वर्ण लटा के बच्चे उसकी कुछ परवा करेंगे नहीं पुकारेगा नहीं इसलिए स्वर्ण लटा इस तब बैटी मैन में सोच सकती है कि उसकी माँ थी राज राजेश्वरी मा वहती स्वर्ण की सारी चेतना सारी व्याकुलता सारे ही एनुभव में मुर्क स्वर्ण केवल एक मूड अभिमान से उस मा की और से मुझ फेरे हुई थी नहीं तो सभी और के, सभी मान अभिमान को दूल में बिखेर कर क्या मा के पास जाकर पच्छाड नहीं खाया जा सकता था कहां नहीं जा सकता था कि मा बड़ा जी हो रहा है तुम्हें देखने का इसलिए मैं चली आई, स्वर्ण ने ऐसा नहीं किया उसने अपने अभिमान को ही बड़ा किया, उसने यह सोचा कहां मान ने एक बार भी तो नहीं बुलाया उसे स्वर्ण ने सोचा पती के आगे नहीं जुकूंगी मैं इसलिए स्वर्ण की मा नहीं थी अब वह, सब मान अभिमान को दूल में विकेर भी दे तो कहने ही पाएगी वह बार मा तुम्हें एक बार देखने को मरी जा रही ही हूँ मैं लेकिन अभिमान धूर हुआ अभी भी तो स्वर्ण बाप पर एक दुरंत अभिमान की ये बैठी है ये पत्थर सीव, ये पत्थर ये तूट पड़ता तो शायद कापाल पीट-पीट कर्ची कुड़ती क्यों, क्यों तुम सब लोग मिलकर मुझे क्यों ठगोगे मेरे साथ ऐसी निश्ठ उड़ता क्यों करोगे स्वर्ण लता की मा की चिठ्थी तुम लोगों ने चुपचाप अगर स्वर्ण लता को भेज दी होती तो क्या नुकसान होता तुमारा यदि कहते, अरे ओ स्वर्ण तेरी मा के ने मरने से पहले ये पत्र देने को मना किया परन तुम उससे इतना निर्दा ही नहीं हुआ गया मैं दिये जा रहा हूं तुझे अब तु सोच ले, इसे खोलेगी के नहीं स्वर्ण सोच थी, कि तु स्वर्ण के पता ने रहसा नहीं किया और उसकी मा चुकी चिठ्टी के जवाब नहीं चाह दी थी इसलिए कह गई मेरे मरने के बाद स्वर्ण को देना इस मुष्टी भिक्षा की जरूरत क्या थी सारे शेल में उतल पतल करने वाला इत प्रबल मानो उस पत्थर को तोड़ना चाह रहा हूं और मुष्टी भिक्षा का वह नमूना उसकी मुठी में बन था लिफाफा बन था स्वर्ण लदा उसे खोलेगी नहीं नहीं देखेगी कि उसमें क्या लिखा है उसकी निर्दाई मा की निर्दायता का यह नमूना स्वर्ण का इतना बड़ा जीवन जब मा छोड़कर ही कड़ गया तो बाकी भी कड़ जाएगा वह सोचे जो वस्तु थी नहीं उसका खोना क्या स्वर्ण लदा की मा नहीं नहीं थी मा सची क्या नहीं थी कभी नहीं स्वर्ण लदा की जीवन के नौ साल नहीं हो जाएंगे उसके नौ साल के जीवन के पूरे आकाश में एक अनिर्वान जोती नहीं है उस जोती के परिमंडल में वह किसका मुकड़ा है अपनी मा का मुकड़ा क्या भूल गई है वह उसके जीवन काश की वह जोती सदा के लिए पूछ बैठी पूछी गई है अगर तो सुन लता किस जोत में फ्रॉक पहने उस चोटी सी लड़की को देख रही है जो लड़की स्कूल से लोड़ते ही कौपी किताब रकर दोनों हाथ बढ़ाए जट पट मा के पास दोड़ी गई मा, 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 मा वश्य हाहा कर उठी मत छूना स्कूल के कपड़े हैं लेकिन मा की आँखों के कौने के में प्रश्रा है होट के कौने में हसी फिर भला कोई उसके जूटे निशेद की सजी सजाई बोलिसो ने बिना डिप्टे माने भला परंतो उस अंदकार में दृष्टी वैसी नहीं चलती केवल शब्द तरंगे पच्छाड खाती अंदकार असीम अंदकार अंदकार के उस समुद्र में डूब कर स्वर्ण समवत है उस बच्ची से एकाकार हो जाने लगी उसकी तरंग तरंग में वह जाने लगी स्वर्ण शब्द शब्द स्मृती की डिबिया में शायद परत परत भरेते आज का धका खाकर वे उभरने लगे बिखरने लगे नई सिर्मे से गुंजने लगे जो पहला शब्द भोर भोर से उस चोटी से बच्ची की नीन की खुमारी को चौक कर धक्का दे जाता था वहता हड़ी पसली जाक रहे घोडे से खिची जाने वाली गाड़ी का शब्द आविश्वस्नी है एक कतवार की धेरी को धिये दोए जा रही है वह गाड़ी और जन जनात की आवाज उठ रही है और उसी शब्द के साथ दूसरा एक शब्द स्वान उठो अब स्वान अवश्य कहते ही उठने ही पड़ती इस पर फिर मीटी सी एक डाट किन्तु उस डाट की आड़ में मानो प्रशे का एक माधोरी है स्वन उठ सकती उठ पड़ती है उठते ही सुनती रसोई में बरतन बासन इधर उधर होने का शब्द उस शब्दिंस में मा मिली हो मानो दुपहर के सुने पन में और एक शब्द उटता था थन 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 कड़ी धूप में बरतन वाला जा रहा है माते पर बरतनों का जोका और हाथ में कासा के साथ लगड़ी का एक टुकड़ा उसी काट से कासा बचता होता थन थन वह शब्द दुपहर की खामोशी में एक सिरहन सी जगा दे जाता मन हुहु कर उठता सलेट पैंसिल रखकर मा से सट कर बैठने की इच्छा होती मा कहती क्या हो गया लिखते लिखते उठाई वह लड़की मा से सटी बैठी रह कहती यूही मा बच्ची के घुंगराले बालों को कपाल पर से हटाते वे इसने सने सवर से कहती यूही माने यूही कुछ होता है कि मा के बदन से अपना गाल घिस्तुई बच्ची कहती होता है होता है यही तो हुआ और उस समय यदि दुपहर की निर्जनता को भंग करते वे हांक उटती बेर, मीठे बेर, सुगिया बेर, चीन का सुन्दूर, इत्यादी आवाजें तो उस बच्ची मिक्के कुछ आता जाता ना था चाती धरदर नहीं कर उटती, बदन चमचम नहीं कर उटता उस मीठी गंध वाली शेरीर में मानुब भै को जै करने की दवा मौजूद हो काहे की वहमी दिकन साड़ी की मातरहदे की किसकी शब्द उटता बिलबारी चूड़ी चाहिए, काच के खिलोने, साबून, तरल, आलता अवा जाती पंखा बरफ, पंखा बरफ, फिर तो ढर कहां, उमंग, उमंग आगर है उत्सा सुनते ही वह लड़की दोड़कर खिड़की पास जाती और फिर वहां से खिसक आकर कहती आम, आमा, माँ हस्तो यo कादी हूँ, बड़ा तो लाड़ देख रहे हूँ क्या चाहिए, सुनू, काच का खिलोना खिलोना का क्या होगा, इतना तो है, बच्ची भीरू गरे से कहती, वारे मेरे पस नन्ना खिलोना है सो ननना खिलो ना अत्वा बरफ, पंखा बरफ तो मा कहती दुर वै बरफ बड़े वाहिया और धंगसे बनती है वै भी कोई खाता है नहीं खाता है तो बेचता क्यू है पेनावे में फ्रॉक छोटी होते वे भी बच्ची तरक में छोटी नही थी कहती नहीं कहता है तो बेचता क्यूं है माँ पैसा निकलती कहती अरी बेचते तो साप का जहर भी है तो क्या वही खाएगी कहती और पैसा देती कहती बस आज दे दिया फिर नहीं वही तो वही सही नगत जो मिले हाथ पसार कर ले लो बाकी के खाते में शुन्य रहे और एक दिन की बात फिर सोच जाएगी किसी किसी दिन मा डारती, खामा का पढ़ना छोड़ छोड़ कर चली आती है पढ़ने में मन नहीं लगता, वह कह दे सकती थी भरी तुपरी में ऐसी आवाजे सुनने से मुझे डर लगता है कहने से बहुत कुछ सहज हो जाता पर वह लड़की तो सब नहीं कहती, चुपचाप खड़ी रह जाती है मा कहती है, जा लिखना लिख ले, बच्ची धीरे-धीरे चली जाती है और पल छीन गिनती रहती है, कब रात होगी रात को तो मा हटाती हुई कहने ही पाएगी जा पढ़ जाकर रात में मा की चाती से सटकर लेटी-लेटी बदन पर हात रखकर एक परम सुखमय आवेश के मिंटों में सो जाना उस छोटी सी बच्ची के साथ स्वन लता घूंती फिरने लगी मा के पास पैट कर बाल बंधवाती, खाती, पाठ कंट करती, किताब पत्तर लेकर स्कूल जाती दुरगा पूजा की मूर्ती देखने जाती, जहां जाती मानो बेड से घिरी जगत जन्नी की मूर्ती के किनारे उसका नाम तिर तिर आता, रानी रासमनी का घर, शोभा बजार का राजमहल, शाम बजार के मित्तिर का घर, कहीं खट खोडवे पर चड़ जाती, कहीं स्वांग देखाती, उसके बाद थके वे दुखते पाउन पर लोट कर कहती, मा कितनी मूर्तियां देखी जानती हो, पा नहीं मांग अखे, ठीकी किया, नहीं मांग, नहीं अच्छा है, लेकिन इतना मांगना चाहिए, मा दुर गए, मुझे विद्या दो, विद्या, विद्या, उठते बैठते, मा यही कह करती, विद्या ही असल है, समझी, इस्त्रियों को विद्या साध्य नहीं, इसलिए उनक प्राप्त की है विदुशुयों उन्हें कितना गौरव कितना सम्मान है उनका वही सम्मान वही गौरव तेरा भी होगा स्वन लता के सरवांग में एक प्रबल अंदोलन उठा चट पर लेटकर फश पर मुह रगड़कर बोली कि तु अंत तक बचा नहीं सकी मा तुमारे दिय मंतर के दहा में तुमारी स्वन का सारा जीवन जर्जित होता रहा बहते आसू बहते बहते दुस्रह यंद्रना भुझ गई स्वन लता फिर अभी वही देखने लगी शब्द तरंगों पर कहते कहते दृश्य के घाड़ पर आकर टकर आई और उसने देखा स्वन रेदा की मा रसोई घर में बैठी रसोई कर रही है मा छट पर जाकर कपड़ा सुखने दे रही है मा फर्ज जाड़ कर बिस्तर बिछा रही है माटी पर आई नरतर मा जुड़ा बांध रही है गोरे चिटे मू को घेरे काले रेशम जैसे बालो की राशी कपाल पर घिस गए सिंदूर के टिके का अभास परान जुड़ाने वाला कलेजा जुड़ाने वाला आँखे जुड़ाने वाला अश्चा रही है इतनी बड़ी मा थी उसकी और स्वन्ड मामली सी मान के लिए अपने को प्राचिर से घेरे बाटी थी अच्छा ही हुआ स्वन्ड तुझे उप्युक्त ही दंड मिला मा एक चिट्ठी लिख कर दे गई वह भी कह रखा कि मैं मर जाऊं तब उसे देना इसके सिवाए और क्या होगा तेरा मान और आत्मगलानी दोनों ही जुचते वे अपनी जड़ गाड़ना चाहने लगे और अंत में आत्मगलानी की ही जीत वही माँ मेरी माँ मैं इस निर्मायक आदमी के पाउं पढ़कर निहुरा करके ही तुम्हे एक बार देखने क्यों नहीं गई अब तो जीवन के सारे ही गीत स्थब्ध हो गए सब परकाश भुझ गया मैं जान नहीं सकी कि मेरे जीवन के आड़ में तुम गीत होकर उजाला होकर थी मेरा एक विराठ आश्वर या मानो अपने लोहे के संदुक में बंद था लगता जब चाहूंगी उसे खोलूँगी खोलते ही देख पाऊंगी समझ नहीं सकी हटाथ एक दिन देखूंगी संदुक खाली हो गया मैं किवल दूसरों का ही दूश देखती हूँ और पत्थर होती रही अपना दुश तो दिखा ही नहीं मा तो माना की दूर थी बाप तो था बाप को अपरादी बना कर त्याग दिया था मैंने आज भी त्याग आई और उस जीते जी आदमी के मूँपर कहाई समझूंगी मेरे माबाब दोनों को खो दिया मैं क्या हूँ केवल कठिन कठोर जीवन भर उस काठिन्य की तपस्या ही करती रही बहुत दिनों के बाद मेरे लड़की लड़के सोच भी पाएंगे कि माँ के पास आते ही किस चीज का सौरब पाते थे बालों का साड़ी का या केवल मातर हिर्दय क्या किन्त उस नहें सौरब से कोमल होने का समय कप पाया सोणने उसे तो अविराम युद करते हुए ही चलना पड़ा था वह यदि कोमल होती तो मुक्तकेशी की दुनिया से कभी छुटकारा मिलता नहीं मिलता मुक्तकेशी का बेटा उसे ग्रास कर छोड़ता उसकी इच्छा पर उठना बैटना पड़ता उसकी कड़ी नजर से सिट पिटा जाना पड़ता और उसकी लुग्द इच्छा की दासी गिरी करते करते आत्मा को बिक जाने की नौबत आती किन्तु वह आत्मा आज भी है क्य बिकने नहीं दूंगी इस आन पर लड़ते लड़ते ध्वंस नहीं हो गई उस ध्वंस वही आत्मा को फिर से गड़कर खड़ा नहीं किया जा सकता चेश्टा से जतन से साधना से नहीं यह नहीं होने का स्वर्ण बोलोठी असुर से लड़ने के लिए देवी को भी चामुंडा बनना पड़ता है वीना वादनी सरस्वती कोड़ी की पिटारी वाली लक्ष्मी के वश भी नहीं वह भूमी का निभाना स्वर्ण लता अब लड़ाई लड़ने से बाज आए अपने संसार को जैसे चले चलने दे अपने को समेट कर एकांत में बैट उस दुहनस आत्मा का इधियास लिखे लिखे गी मातर एक स्वर्ण लता ही नहीं ऐसी हजारो हजार लाखों लाख स्वर्ण लता ऐसे ही दिन दिन तिल-्तिल करके दौ़ंस हो रही है कोई लड़ते लड़ते चुरचुर हो रहा है तो कोई भीरुता से घर की शान्ती की आशा से अपनी सत्ता लुटा कर पुरुष समाज की इच्छा का खिलोना बनकर बैट कई मैं पहले उनकी अवग्या करती थी सुर्ण लदा ने सोचा जिससे उसने खंगर्श की रहा नहीं अपनाई बिना बिचारे अधिनता कुबूल कर ली अब मैं उनकी अवग्या नहीं करती समझती हूँ उनमें लड़ने की शक्ती नहीं इसलिए लाचार होकर उन्होंने यह पत चुल लिया उनमें अनुभूती नहीं है वा उसी में खुश है हमारा ऐसा सूचना मूल है सत्ता के बदले उन्होंने शानती खरी दी आत्मा के बदले आश्रे क्योंकि इसके सिवाह हूने दूसरा उपाए नहीं समाच उनका सहयक नहीं अभिवावक उनके अनुकूल नहीं प्रकरती तक उनकी विरोधी अंदकार के जीव है लिफाफे में बंद चिट्टी को एक बार हाथ में अनुभव किया काश इस निसीम अंदकार में बैठकर पड़ी जाती दिन के उजाले यह दिये की रोशनी में ऐसी थोड़ी सी निस्मता पाती निरजनता की तब शाहिद बंद दरवाजे को खोल देती विहल दृष्टी फैला कर देखती कि उसकी माने कौन सी बात उसे लिख दी लेकिन वह निरजनता है कहां चारो और तो ही तो निगाएं हैं व्यंग कौतुकौतुहल की निगाएं जो सरवधाती की हुई हैं दुनिया में आखे कितनी अधिक ह हो गए हैं इतनी अधिकांकें कि दू इनके लिए आसहिशुन भी नहीं हुआ जा सकता क्योंकि वे सुर्णलता के हैं इनका सारा दाय दायत भूटते वे चलना है अंत तक इनका अभ्या करना है इनने दुनियादार बनाना है बिमार हो तो जतन करना होगा प्रसूती घर में जाएगी तो वे जहमेला भी जेलना होगा और इनका मन मिजास समझ भूज कर बोलना होगा इनकी अवहिलना नहीं की जा सकती इन्हें टाला नहीं जा सकता इन्हें तुछ नहीं किया जा सकता वैसा करो तो ये तुरंत ही फोसु करके बदला वसू लेंगे क्योंकि इन्हे स्वर्ण लता ने ही सिखाया है कि सभी आदमी समान है सिखाया है मनुष्य मात्र को स्वादिंता का अधिकार है इस भिक्षा क्या यदि ये कुछ और अर्थ समझे तो वह निश्य ही इनका दोश नहीं दोश स्वर्ण लता के सिखाने का है अपने हाथ के तयार किये ड्रैगन के जबड़े से भाग कर जाएगी कहा है स्वर्ण उपाय ढूडने लगी भागने की यानि भाग कर जान बचाने की चीर परीचित पद्यदों पर अब रूची नहीं है उसे बार बार चेश्टा की यह अमराज ने उसे वापस कर दिया एक नहीं एक बार नहीं बार बार आह यूही यदि लेटे रहा जा सकता किसी तरफ भी ताकना नहीं रात दिन केवल अकाश की और ताकते वे मृत्यू के बाद जैसे संसार में मूँ फेरते वे लोग वैसे हो आज इस एक भैंकर शुन्यता की घड़ी में संसार अपना सारा मुल्यक होकर मानो एक मात्री पिंड सा पढ़ा हो स्वर्णलता इस में पिंड को छोड़ने का उपाय खोजने लेगी इस माटी के भूज का भार अब नहीं ढो सकती स्वर्ण